Unit, kilowatt और वाट electricity कंजम्पशन को नापने का एक माध्यम है। ओके, जब हमारे घर में बिजली का बिल आता है तो आप वहाँ पे देखेंगे कि वो Unit और KWH के हिसाब से दिया होता है। ओके, जो चार्ज लगता है वो पर Unit के हिसाब से लगता है। तो एक Unit को हम बोलते हैं वन KWH यानी वन Kilowatt hour. उसी तरह से वन Kilowatt को हम बोलते हैं वन थाउजेंड वाट। मान लीजिए कि आपके घर में एक टीवी है और वो टीवी एक सौ वाट का है। ओके, तो आप वो हर दिन देखते हो, तो जब तक वो चलाते चलाते जब तक उसका पावर कंजम्पशन एक हज़ार वाट नहीं बनता है तब तक एक Unit नहीं बनता है, यानी एक Kilowatt hour नहीं बनता है। ओके, जब वो हंड्रेड वाट कंज्यूम करते करते एक हज़ार वाट हो जाता है तब उसका एक Unit होता है। इसका मतलब ये है कि अगर आप एक सौ वाट कंज्यूम करने वाले टीवी को दस घंटा कंटिन्यू देखते हो तो आपका एक हज़ार वाट बन जाता है। ओके, दस घंटा देखने के बाद। तो उसका मतलब क्या हुआ, अगर एक सौ वाट के टीवी को आप कंटिन्यू दस घंटा देखते हो तो एक हज़ार वाट हो जाता है, और एक हज़ार वाट का मतलब होता है वन Kilowatt hour. ओके, और वन Kilowatt hour का मतलब होता है एक Unit. दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं, अगर आप कोई उपकरण चला रहे हो जिसका पावर रेटिंग एक हज़ार वाट है, तो जब आप उसको कंटिन्यू एक घंटा चलाते हो तो एक Unit हो जाता है। ओके, उसी तरह से अगर आप पाँच सौ वाट पावर रेटिंग वाले कोई उपकरण चला रहे हो, अगर आप उसको दो घंटा चलाएंगे कंटिन्यू तभी वो एक Unit बनेगा। इस तरह से वाट और किलोवाट और Unit का calculation किया जाता है। और लास्ट में KWH यानी Kilowatt hour और Unit के हिसाब से हमारे घर में बिल आता है। ओके, अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा कुछ समझने को मिला है तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you very much दोस्तों, आपके प्यार और सपोर्ट के लिए। आप सबका दिन बहुत ही शुभ रहे, बहुत ही अच्छा रहे।